नमस्कार दोस्तों आव सीखे चैनल में आपका स्वागत है आज मैं दो रंग का ये खुबसूरत सा पैटरन लेके आए हूँ देखिए कितना खुबसूरत है इसे आप जैन स्वेटर में लेडिज प्रजेक्ट में या बच्चों के स्वेटर में इसे डालेंगे ये बहुत ही सुन्दर लेगा इसे बनाने के लिए हमें दो के मल्टिपल में फंदे चाहिए यानि समसंख्या में हम कितने भी फंदे ले सकते हैं डिजाइन बताने से पहले आप से अन्रोध है कि यदि आप मेरे चैनल पे पहली बार आया है तो क्रिप्या चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रस कर लें ताकि आने वाले वीडियो का नाटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले तो चलिए फ्रांस हम डिजाइन बनाते हैं डिजाइन में इसके ऊपर ही बनाऊंगी आप इसे पहली लाइन समझें डिजाइन सामने की तरफ से पढ़ेगा तो यदि आपको अपने प्रोजेक्ट में फंदे बढ़ाने हो तो आप रॉंग साइट से फंदे बढ़ा सकते हैं तो डिजाइन का पहला लाइन और सामने से पहला फंदा हम सीधा बनेंगे फिर दो फंदो को हम एक साथ लेंगे पहले उनको अपनी ओर कर लेंगे फिर दो फंदो को हम एक स साइट से यानि पहले दूसरे में सलाई डालेंगे फिर पहले में से फ्रंट साइट से हम सलाई डालेंगे और देखिए उन हमारी तरफ है एक सीधा फंदा बना लेंगे अब फिर उनको अपनी और करेंगे और फिर इन ही दोनों फंदों में एक बार और एक सीधा फंदा बना तो देखिए एक से तीन फंदे हमने बनाया और उसके पहले उनको अपनी तरफ कर लिया यानि यह जाले पड़ गया अब फिर हम उनको अपनी ओर करेंगे दो फंदो को हम एक साथ लेंगे और फ्रन्ट लूप से एक सीधा फंदा बनाएंगे उनको अपनी ओर करेंगे और फिर इसी में एक और सीधा फंदा देखिए यह एक फंदे से दो फंदे से यह तीन फंदे हो गया और उसके पहले हमने जाले डाल लिया फिर उनको अपनी और करेंगे दो फंदो को फ्रंट लूप से दो फंदो को एक साथ लेंगे फ्रंट लूप से एक सीधा फंदा बनाएंगे उन हमारी तरफ है इसलिए जाली देते हुए सीधा फिर उन अपनी और करेंगे और फिर इन ही दोनों फंदों में एक बार और एक सीधा फंदा बनाएंगे, उन अपनी और किया, दो फंदों को एक साथ लेंगे, फ्रंट लूप से एक सीधा फंदा बनाएंगे, उन अपनी और करेंगे, और फिर इन ही दोनों फंदों में एक और सीधा फंदा, उन अपनी और दो फंदों को एक स तुनु फंदों में एक सीधा फंदा बनाएंगे फिर उन अपनी योर करेंगे फिर इन्ही दुनु फंदों में एक और सीधा फंदा इसी तरह करते हुए हम पूरी लाइन कम्प्लेट कर लेंगे हाथ हम थोड़ा धीला ही चलाएंगे बहुत टाइट करने से डिजाइन की ब्यूटी खत्म हो जाएगे हाथ हम धीला लखेंगे ऐसे करके थोड़ा सा लंबा कर लेंगे और फिर इसी में जाले देते हुए और फिर उन आगे करेंगे और इसी में एक और फंदा तो ये हो गया तीसरा फंदा लास्ट फंदा इसको हम सीधा बुन लेंगे अब ये डिजाइन का दूसरा लाइन है और रॉंग साइट तो पहला फंदा हम उल्टा बुन लेंगे या स्लिप कर लेंगे अब देखें ये चार फंदे हुए ये हमने जाले दिया वो और ये दो फंदों से तीन फंदे लेंगे अब फिर इन दोनों फंदों को हम एक साथ लेंगे और एक उल्टा फंदा बनाएंगे तो देखें फिर हमारे दो फंदे हो गया देखें चार फंदे दिख रहे हैं दो दो फंदों को हम लेते जाएंगे एक साथ लेंगे और दो का एक का लेंगे उल्टा बुनते ह यह हमारे देखिए चार फंदे हैं तो दो दो फंदो को हम एक साथ लेंगे और दो का एक करते जाएंगे उल्टा बुनते हुए इसी तरह करते हुए दो दो फंदो को एक साथ लेके उल्टा बुनते हुए हम पूरी लाइन कम्प्लेट कर लेंगे तो दो फंदो कुलेंगे और उल्टा बुनते हुए दो का एक कलेंगे दो फंदो कुलेंगे उल्टा बुनते हुए दो का एक कलेंगे तो हमारे जितने फंदे थे वापस उतने फंदे ही हो जाएंगे अब ये दिजाइन का तीसरा लाइन है और दूसरे कलर के उन से तो पहला फंदा हम सीधा बुन लेंगे और एक और फंदा हम सीधा बुन लेंगे तो हमने दो फंदे सीधे बुन ली अब देखिए ये एक इस फंदे से एक इस डिजाइन से और एक दूसरे डिजाइन से अब डिजाइन जो है इन दोनों के बीच में बनेगा तो एक इस डिजाइन से फंदा लेंगे और एक दूसरे डिजाइन से फंदा लेंगे और दोनों क इसे सामने की तरफ से इसे सलाई डालेंगे और जाली देते हुए एक सीधा फंदा बनाएंगे थोड़ा सा ऐसे खीचेंगे उनको अपनी तरफ कर लेंगे और फिर इसी में एक और सीधा फंदा उन अपनी तरफ नेक्स दो फंदो को एक साथ देंगे देखिए एक ये इस डिजाइन से है और एक दूसरे डिजाइन से है इन दोनों के बीच में आपकी डिजाइन पढ़ेगा तो दोनों डिजाइन से एक एक फंदे ले लेंगे और दोनों को एक साथ लेते हुए सीधी तर से सामने की ओर से एक सीधा फंदा बनाएंगे थोड़ा सा खीचेंगे फिर उनको अपनी ओर करेंगे फिर इन ही दोनों फंदों में एक और सीधा फंदा पहले लाइन को ही हम दूर आ रहे हैं बस डिजाइन एक फंदा आगे भड़ गया पहली लाइन ही है तिसरी लाइन में हम पहली लाइन को ही दूर आएंगे बस फरकिये है कि डिजाइन एक फंदा आगे बढ़ गया है पहले बस फिर दूर आगे बढ़े लाइन को ही दूर आगे बस अब दिजाइन को ही दूर आगे बस उनों इन दोनों में भी हम दिजाइन बना लेंगे उनको पहले अपनी तरफ करेंगे फिर इन दोनों फंदों में भी हम तीन फंदे बनाएंगे सिधा बुना उन अपनी उर किया फिर इन ही दोनों फंदों में एक और सिधा फंदे तो हमने ये तिस्री राइन भी complete कर लिया wrong side से अब देखिए दो दो हार design में ऐसे 4-4 फंदे दिख रहा है तो 2-2 फंदो को हम एक साथ लेंगे और उल्टा बुनते हुए दो का एक कर लेंगे next 2 फंदो को एक साथ लेंगे उल्टा बुनते हुए दो का एक ये 4 फंदे दिख रहा है तो 2-2 फंदो को हम एक साथ लेंगे उल्टा बुनते जाएंगे और दो का एक करते जाएंगे 2 फंदो को एक साथ लिया उल्टा बुनते हुए दो का एक next 2 फंदो को एक साथ लिया उल्टा बुनते हुए दो काई तो इसी तरह करते हुए हम पूरी लाइन कम्प्लीट करें तो हमने दो दो फंदो को एक साथ लेते हुए और उल्टा बुनते हुए अब पूरी लाइन कम्प्लीट कर लिया है देखे शुरुआत में हमने दो फंदों को सीधा बुना था तो इन दोनों फंदों को हम सीधा बुन लेंगे तो देखे फ्रेंट्स चार ला इन का हमारा रिपीटेंड डिजाइन है और डिजाइन बन के तयार है सामने से ये ऐसा दिखाय दे रहा है और पीछे से ऐसा तो फ्रेंट्स दिजाइन आपके सामने है आशा है आपको पसंद आया होगा यदि आपको दिजाइन अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब थैंक्स फर वाचिंग